Hello everyone, welcome back to my youtube channel. आज मैं लेकर आई हूँ एक ऑनगोइंग Koreandrama जिसका नाम है My Man Is Cupid. Episode की स्टार्टिंग में हम एक लड़के को देखते हैं, वो एक गन लेकर बिल्डिंग के ऊपर खड़ा हुआ था। ये लड़का हमारे ड्रामे का मेन मेन लीड है जिसका नाम सांगह्युक है। वहीं वो गन से निशाना लगाता है। उसके बाद हम एक फेमस जगह को देखते हैं। ये ब्लाइंड डेट के लिए फेमस स्पॉट होता है, जहां हम एक कपल को देखते हैं। वो दोनों ब्लाइंड डेट के लिए आए थे। वहीं लड़की वहां से जा रही थी, तभी सांगह्युक लड़के के तरफ शूट करता है। जैसे ही लड़के को तीर लगता है तब वो लड़का लड़की को बुलाता है और उसे डेट के लिए पूछता है। वहीं जब लड़की उसके तरफ मुड़ती है तो सांगह्युक उसके ऊपर भी तीर मारता है। यहाँ दोनों को तीर लगते ही एक दूसरे से प्यार हो जाता है और वो लड़की लड़के को आंसर में किस कर देती है। ये सब देखकर बहुत सारे लोग इस जगह में रिजर्वेशन कराते हैं। इस जगह का नाम लव रूम होता है। सांगह्युक क्यूपिड होता है। उसके बाद सांगह्युक जब घर जाता है तब वो देखता है घर पूरा गंदा हुआ है। ये सब उसके फ्रेंड ने किए होते हैं। वहीं उसके फ्रेंड भी क्यूपिड होते हैं और उन दोनों का नाम डोंगू और डोंगपाल है। साथ ही हम एक डॉग को भी देखते हैं, वो भी एक क्यूपिड होता है। वहीं उसका नाम डोंगचिन होता है। वो थोड़े समय के लिए इंसान बनता है। डोंगू और डोंगपाल सांगह्युक की कोई भी बात नहीं सुन रहे होते हैं और डोंगू सांगह्युक को डिनर बनाने के लिए कहता है तो सांगह्युक उनके लिए डिनर बनाता है। उसके बाद हम देखते हैं जब वो लोग डिनर कर रहे थे तब डोंगपाल डोंगू को डांट रहा था क्योंकि उसने गलत लोगों को कपल बनाया था, जिससे उनका एरो थोड़ा सा सिल्वर हो गया था। वहीं डोंगपाल कहता है मैंने कितना मेहनत किया था, मैंने ही ज़्यादा एरो को गोल किया था। तब डोंगू भी कहता है मैं भी बहुत मेहनत करता हूँ। वहीं वो दोनों कहते हैं ये सब में गलती सांगह्युक की है। उसके बाद हमें पास का सीन दिखाया जाता है जहां हम देखते हैं डोंगचिंग एक लेडी के ऊपर एरो मार रहा था। तभी सांगह्युक दौड़ते हुए उस लेडी के पास जाता है जिससे सांगह्युक को तीर लगता है। वहीं उन तीनों के पर जल जाते हैं और डोंगचिंग डॉग बन जाता है क्योंकि उसने एरो मारा था। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां सांगह्युक कहता है मैं ये बात 500 साल से सुन रहा हूँ और वो सॉरी कहता है। तब डोंगपाल कहता है ये ख़त्म होने ही वाला है, हमें बस और थोड़ा सा काम करना है।
और यहाँ हम देखते हैं ये एरो गोल होने के लिए थोड़ा सा बाकी था। एरो के गोल होते ही उन लोग का काम भी खत्म हो जाता। वहीं डोंगचिन उसके पास बेल लेकर आता है क्योंकि उसके वॉक का समय हो गया था। तो सांगह्युक डोंगचिन को वॉक में ले जाता है जहाँ वो भाग रहा होता है। उसके बाद हम डोंगू और डोंगपाल को देखते हैं जहाँ डोंगू कहता है क्या कोर्ट लेनी ने फिर से जन्म लिया है जिसकी वजह से हमारा ऐसा हालत हुआ है। तब डोंगपाल कहता है तुम उसके बारे में क्यों अचानक से पूछ रहे हो। तब डोंगू कहता है बस मन में आ गया था क्योंकि हम लोग जल्दी ही यहाँ से जाने वाले हैं। तब डोंगपाल कहता है उसने कई जन्म लिए होंगे कई रूप में। उसके बाद हम एक एनिमल का क्लिनिक को देखते हैं जहां बहुत लोग अपनी एनिमल को लेकर आए होते हैं। वहीं उनके सामने और एक क्लिनिक होता है लेकिन वहां कोई भी नहीं आया होता है, जिससे वहां की डॉक्टर अपनी नर्स से पूछती है उसका क्या नाम है। तब नर्स कहती है बाकरियों। वहीं डॉक्टर कहती है जब से ओबेक यहाँ आई है तब से हमारे क्लिनिक में कोई नहीं आ रहा है, हमें कुछ करना ही होगा। उसके बाद हम ओबेक को देखते हैं, यही हमारे Drama की फीमेल मेन लीड है। वहीं उसके क्लिनिक में एक अमीर लड़का आता है अपने डॉग को दिखाने। वहीं वो ओबेक को प्रपोज करता है। ये देखकर एक नर्स कहती है ओबेक कितनी अनलकी है क्योंकि जब भी ओबेक किसी को डेट करती है डेटिंग के शुरुआत से ही उस लड़के को चोट लगने लगता है या कुछ हो जाता है। और यहाँ हमें दिखाया भी जाता है जब ओबेक नौ साल की थी तब उसका फर्स्ट बॉयफ्रेंड बना था, तब उसके बॉयफ्रेंड का एक उंगली टूट गया था। वहीं जब ओबेक सत्रह साल की थी तब उसका सेकंड बॉयफ्रेंड बना था, तब बॉयफ्रेंड बनते ही उसके बॉयफ्रेंड पर बिजली गिर जाती है। उसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी में थी तब उसने फिर से एक लड़के का प्रपोजल एक्सेप्ट किया था, तब उसका बॉयफ्रेंड सीढ़ियों से गिर जाता है जिससे बहुत खून निकलने लगता है। वहीं जब ओबेक का फोर्थ बॉयफ्रेंड बना था तब उसके गले में रिंग अटक जाता है। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां नर्स कहती है इसलिए ओबेक ने फिर से बॉयफ्रेंड नहीं बनाया और वो एक वेटरनरी डॉक्टर बन गई क्योंकि वो एनिमल को जितना भी प्यार करे उन्हें कुछ नहीं होगा। तब एक नर्स कहती है उनकी फैमिली कितनी सैड होगी कि उनकी बेटी किसी को डेट नहीं कर सकती है। तब दूसरी नर्स कहती है ओबेक अनाथ है, उनकी कोई फैमिली नहीं है। उसके बाद हम ओबेक को देखते हैं, वो माउंटेन में जाकर पे कर रही थी और कहती है मुझे माफ़ कर दीजिए। और यहाँ हमें एक फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है तीन साल पहले का, जहाँ ओबेक एक टैरो कार्ड रीडिंग आदमी के पास गई होती है और वो उनसे कहती है जब भी मैं किसी लड़के को डेट करती हूँ तब उसके साथ कोई ना कोई एक्सीडेंट हो जाता है। तब वो आदमी कहता है तुमने अपने पास्ट लाइफ में बहुत बड़ा गुनाह किया था, इसलिए तुम 500 साल से जन्म ले रही हो और अकेले ही रह रही हो, लेकिन तुम्हारी डेस्टिनी में एक लड़का है। तुम हजार दिन के लिए माउंटेन में जाकर इस साइड में माफ़ी मांगो, तब तुम्हें वो लड़का मिल जाएगा। वहीं ओबेक के साथ उसकी फ्रेंड भी आई होती है और उसे ये सब फ्रॉड लग रहा था, जिससे वो ओबेक को वहाँ से चलने कहती है। तो वो आदमी उसे एक नंबर कहता है और कहता है तीन लोग इंजर्ड होंगे और एक मर जाएगा। उसके बाद जब वो दोनों बाहर जाते हैं वहाँ दो कार का एक्सीडेंट होता है, जिनके कार का नंबर वही होता है जो उस आदमी ने कहा था। वहीं तीन लोग इंजर्ड होते हैं और एक मर जाता है। ये देखकर ओबेक दौड़कर उस टैरो शॉप में जाती है, लेकिन वहाँ वो आदमी नहीं होता है, एक लेडी होती है। वहीं ओबेक उस लेडी से उस आदमी के बारे में पूछती है, लेकिन तब वो लेडी कहती है मैं ही यहाँ की ओनर हूँ। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ ओबेक प्रे करके वहाँ से जा रही थी। वहीं सांगह्युक भी माउंटेन में जा रहा होता है। वहीं ओबेक उसे देख रही होती है और कहती है ये मेरे से ज़्यादा सुंदर कैसे हो सकता है। उसके बाद ओबेक घर जाती है जहाँ उसकी फ्रेंड लाइव स्ट्रीमिंग कर रही होती है। ओबेक को माउंटेन में जाते हुए 993 डेज हो गया था। उसके बाद ओबेक अपनी फ्रेंड के साथ खाना खाती है। उसके बाद हम सांगह्युक और बाकी के क्यूपिड को देखते हैं। वो लोग उसी रेस्टोरेंट में जाते हैं जो famous dating spot love room होता है। वहीं सांगह्युक एक आदमी से मिलता है जिसका नाम मिस्टर पार्क है। उसके बाद वो लोग अंदर जाते हैं जहां वो खाना खाते हैं। वहीं मिस्टर पार्क डोंगू को काट देते हैं क्योंकि डोंगू का सारा पैसा ख़त्म हो गया होता है। मिस्टर पार्क इनके बटलर के रूप में काम करते हैं। उसके बाद मिस्टर पार्क अपने ऑफिस में जाते हैं और वहाँ हमें कुछ आदमियों का फ़ोटो दिखाया जाता है। उसके बाद हमें एक फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है जहाँ मिस्टर पार्क के ग्रैंडफादर उनसे कहते हैं ये लोग फेरीज हैं और एक डॉग बन जाता है और उनकी वजह से ही हमारा लव रूम आज बना है और हम जो अमीर हैं उनकी हेल्प से ही है, इसलिए आज से तुम उनका ख्याल रखोगे। लेकिन मिस्टर पार्क को उनकी बातों में भरोसा नहीं होता है। उसके बाद हम मिस्टर पार्क को बाहर देखते हैं जहां वो बहुत ही ज़्यादा ड्रंक होते हैं। तभी उनके पास सांगह्युक आता है। तब मिस्टर पार्क उससे पूछता है तुम कौन हो? तो सांगह्युक कहता है मैं वही फेरी हूँ जिसके बारे में तुम्हारे ग्रैंडफादर ने तुम्हें बताया था और तुम्हें किसी पर क्रश है, क्या मैं उसे तुम्हें लाइक करने वाला कर दूँ?
उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां मिस्टर पार्क अपनी फैमिली की फ़ोटो देखकर स्माइल करते हैं। उसके बाद हम देखते हैं ये चारों 500 साल से ऐसे ही कपल को मिला रहे हैं इंसानों के बीच में रहकर। उसके बाद हम एक लेडी और आदमी को देखते हैं जहां वो लेडी उस आदमी के प्यार को ठुकरा कर वहां से चली जाती है। वहीं हम सांगह्युक को देखते हैं, वो कचरा फेंकने आया था जिससे वो ये सब देखकर उस आदमी के पास जाता है और कहता है ये लेडी तुम्हारे लिए नहीं थी, तुम्हारी डेस्टिनी तुम्हारे बहुत क्लोज है, इसलिए इसे भूल जाओ। उसके बाद हम सांगह्युक को माउंटेन में देखते हैं। वहीं जब सांगह्युक अपने कार के पास जाता है, उसके गाड़ी के आगे किसी और की गाड़ी खड़ी होती है, तब वो पास के एक रेस्टोरेंट में जाकर उस कार के नंबर को कहकर पूछता है ये गाड़ी किसकी है, लेकिन कोई भी रिप्लाई नहीं देता है। वहीं वहाँ ओबेक भी होती है जो बहुत ही ज़्यादा ड्रंक होती है और वो अचानक से उठती है और सांगह्युक के पास जाती है और उसे हनी कहकर नीचे गिर जाती है। तब रेस्टोरेंट की ओनर आके सांगह्युक से कहती है क्या तुम इसके बॉयफ्रेंड हो? तो सांगह्युक कहता है मैं इसका बॉयफ्रेंड नहीं हूँ। तब वहाँ के एक एक लड़के उठकर कहने लगते हैं मैं इसका बॉयफ्रेंड हूँ। तब रेस्टोरेंट की ओनर सांगह्युक से कहती है तुम कैसे अपनी गर्लफ्रेंड को किसी स्ट्रेंजर के हाथ में छोड़ सकते हो? तो सांगह्युक कहता है मैं भी स्ट्रेंजर ही हूँ। वहीं लेडी के बार बार कहने पर सांगह्युक को ओबेक को अपने साथ लेकर जाना पड़ता है। वहीं सांगह्युक उसे जैसे तैसे कार में लेकर जाता है और वो उससे उसका एड्रेस पूछता है, लेकिन ओबेक उस हालत में नहीं थी कि वो अपना एड्रेस बता सके। उसके बाद हम एक लेडी को देखते हैं, वो अपने डॉग को माउंटेन में ढूंढ रही होती है। वहीं उस लेडी का डॉग कुछ खोद रहा था। लेडी जब अपने डॉग के पास जाती है तब वो वहाँ स्केलेटन देखकर डर जाती है। उसके बाद वहाँ पुलिस आते हैं और उस स्केलेटन को निकालते हैं और उन्हें स्केलेटन के साथ दो बैग भी मिलता है। वहीं ये न्यूज़ टीवी में दिखाया जा रहा था और ये स्केलेटन स्कूल की लड़की का होता है। उसके बाद हम ओबा को देखते हैं, उसे होश आ जाता है। वहीं वो पुलिस स्टेशन में होती है। तब ओबाक पुलिस वाले से पूछती है मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? तब पुलिस वाला कहता है तुम्हें यहाँ एक आदमी छोड़ कर क्या है। नेक्स्ट सीन में हम सांगह्युक को देखते हैं, वो मिस्टर पार्क से मिलने जाता है और मिस्टर पार्क उसे एक क्यूपिड एग्जीबिशन का टिकट देते हैं। तभी सांगह्युक को डिटेक्टिव का कॉल आता है और डिटेक्टिव उसे बताते हैं हमें जोंगा का बॉडी मिला है, वो स्केलेटन जोंगा नाम की एक लड़की का होता है। तो सांगह्युक ब्यूरो जाता है और वहाँ जोंगा का सामान को देखकर एक फ्लैशबैक सीन को याद करता है जहाँ जोंगा उसे लाइक करती थी और जोंगा ने उसे स्कूल के बाद रात को पार्क में मिलने का प्रॉमिस लिया था और जोंगा स्कूल चली जाती है। वहीं रात को सांगह्युक उसका वेट कर रहा था। वहीं जब उसे नहीं आते देखकर वो उसके घर जाता है, तब वो देखता है जोंगा की मॉम पुलिस से उसे ढूंढने के लिए रिक्वेस्ट कर रही होती है। उसके बाद हम सांगह्युक को डिटेक्टिव के साथ उसी जगह में देखते हैं जहां से जोंगा का स्केलेटन मिला था। और सांगह्युक कहता है मैं इस जगह से कई बार गया था, वो यही थी, मुझे पता ही नहीं चला। और सांगह्युक रोता है। उसके बाद हम ओबेक को देखते हैं, वो उसी माउंटेन वाले होटल में जाती है और वो उस लेडी को बताती है वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं था। तब वो लेडी कहती है लेकिन तुम उसे हनी कह रही थी। तब ओबेक सोचती है वो कौन था। वही लेडी एक लड़की को दिखाकर ओबेक से कहती है ये लड़की अकेली आई है, तुम उसके साथ बैठकर ड्रिंक करो। उसके बाद हम सांगह्युक को देखते हैं, वो वहाँ से जा रहा था। तभी वो देखता है एक आदमी आकर अपने डॉग को अकेले छोड़कर वहाँ से चला जाता है। ये देखकर सांगह्युक को गुस्सा आता है। तब सांगह्युक जाकर उस आदमी में तीर चलाता है, जिससे उस आदमी को अपने डॉग से प्यार हो जाता है। उसके बाद हम ओबेक और उस लड़की को देखते हैं, जहां वो दोनों ड्रिंक करते हुए बहुत बातें करते हैं और ओबेक उसे अपना नंबर भी देती है। उसके बाद वो दोनों ही वहाँ से चले जाते हैं। उन्हें जाते हुए कोई देख रहा होता है। उसके बाद हम ओबेक को क्लिनिक में देखते हैं, जहां उसकी एक नर्स उसे एक क्यूपिड एग्जीबिशन का टिकट देती है। उसके बाद हम सांगह्युक को देखते हैं, वो भी उस एग्जीबिशन में जाता है और वो वहाँ एक पेंटिंग को देख रहा था। तभी उसके पास एक बच्चा आता है और उससे पूछता है क्यूपिड किस टाइप के गॉड होते हैं। तभी वहाँ ओबेक आती है और वो क्यूपिड को गाली देकर कहती है उन्होंने आज तक मुझ में एरो नहीं मारा, जिससे मुझे अकेले ही रहना पड़ रहा है। वहीं जब ओबेक सांगह्युक को देखती है, उसे याद आ जाता है कि उसने ही उसे पुलिस स्टेशन में छोड़ा था और वो सांगह्युक से पूछती है तुमने मुझे पुलिस स्टेशन में क्यों छोड़ा था। तो सांगह्युक उसे सारा बातें बताता है और कहता है तुम बहुत ही ज़्यादा ड्रंक थी कि तुम अपने एड्रेस तक बताने की हालत में नहीं थी, इसलिए मैंने तुम्हें पुलिस स्टेशन में छोड़ा था। तब ओबेक उसे thank you कहती है और वो उससे उसका नाम पूछती है, लेकिन सांगह्युक उसे अपना नाम नहीं बताता है। तब ओबेक उसे अपना नाम बताती है और वो उसे निकनेम सुपरमैन देती है और वो कहती है मेरी भी एक स्टोरी है जिससे मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। उसके बाद सांगह्युक सभी को देख रहा था और सभी से एक ट्रेट निकल रहा होता है। वहीं जब वो ओबेक को देखता है उससे कोई भी ट्रेट नहीं निकल रहा था और ये देखकर सांगह्युक शॉक होता है। वहीं सांगह्युक ओबेक को ही देख रहा था, जो ओबेक देख लेती है और वो उसके पास आती है और कहती है तुम मुझे इतने क्यों घूर रहे हो, तुम मेरे लिए अपने दिल में कोई फीलिंग मत रखना।
ओबेक ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि उसे लग रहा था कि सांगह्युक भी उसे लाइक करने लगा है। वहीं ओबेक को सांगह्युक से स्मेल आने लगता है, जिससे वो उसे सूंघने जाती है और वो उसके बहुत क्लोज चली जाती है। और इसी के साथ ही ये एपिसोड एंड होता है। और आगे क्या होता है जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.